अज मैं आपको जिन्दी का एक सच बताना चाहता हूँ जो आपका जानना बहुत ही ज़रुरी है आपके सपने की और temu आपका पहला कदम बहुत ही मुस्किल हो सकता है सब कुछ आसान होगा ये बात कहकर मैं आपसे जूट मी भोलना चाहता हूँ इतना मुश्किल भी हो सकता है कि आप हत्यारी डाल दे अपने आप से कह दें कि मुझसे नहीं होगा अगर आपने अपने सपने को पूरा करने का फैसला करी लिया है तो मैं आपको अपने तजरुबे से एक सला दूँगा आपको कभी भी बाधाओं के खत्म होने का इंतिजार नहीं करना है क्योंकि आपके रास्तों में आने वाली बाधाय कभी भी खत्म नहीं होगी आप सभी जानते होंगे तेरने के लिए आपको नदी में कूदना पड़ेगा नदी किनारे खड़े होकर आप तेरना नहीं सीख सकते इसलिए अगर आप बाधाओं के खत्म होने का इंदिजार करेंगे तो आपका सपना एक सपना ही बन कर रहे जाएगा सपनों को अकिकत में बदलने का एक ही रास्ता है हिम्मत करके इन बाधाओं के सामने खड़े हो जाईए किसी भी सपने को पूरा करते समय रास्ते की सबसे बड़ी समिश्या वे लोग होते हैं जो हमारे सपने से सहमत नहीं होते हैं ऐसे लोग आपको हमेशा ही आपको सपने से बढ़काने की कोशिस करते हैं जैसे कि आप गलत कर रहे हैं आपका सपना पूरा नहीं होगा ऐसा करना चीए था आपका ऐसे लोगों की ओर ध्यान ने देते हुए अपने सपने को पूरा करना है मैंना इसलिए कहा तो कि विपकसी और बुराई करने वाले लोग हर इंसान की जिन्दगी में होता है यह एक आम बात है अगर आप ऐसे लोगों की सुनेंगे तो आप कभी शुरुआत नहीं कर पाएंगे यह तो थी पहली समस्य है अगर हम दूसरी समस्य की बात करें तो ज़्याद अदर लोग अपने सपने को इसलिए पूरा नहीं कर पाते है क्योंकि वो ऐसा सोचते है कि किसी भी सपने को पूरा करने के लिए हमारे पास अच्छे हुनर होने चीए हमारे पास योगिता होनी चीए लेकिन ये बात सच नहीं है सच ये है कि आप उस काम को करने से ज़्यादा सीखेंगे नहीं कि इंतिजार करने से क्योंकि उस सपने के लिए काम करते समय आपका हुनर और योग्यता अपने आप भी बढ़ती चली जाएगी जब भी आप अंदर से टूक जाए या फिर आपको गबरहाट महसुस हो ऐसे समय में अपनी आखें बन कर लीजिए और सोचिए कि आपका सपना पूरा हो गया आप लोगों के लिए गुदारन बन चुके हैं सभी की जुबान पर बस आपका ही नाम है ऐसा करने से आपको बुस्ट मिलेगा एक कमाल की उर्जा मिलेगी मैं तो आपसे बस इतना कहूंगा अपना सपना पूरा कीजिए नहीं तो आप किसी दूसरे के यह नोकर बन कर उनके सपने पूरे करेंगे